नमस्कार, आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज। मैं प्रीति चंद्रा एक बार फिर हाजिर हूँ सहारनपुर बुलेटिन की बड़ी खबरों के साथ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर से। आम के पेड़ से लटकी मिली युवक की लाश, क्षेत्र में फैली सनसनी। जनपद के कस्बा ननौता क्षेत्र के गांव बुद्धूगढ़ के जंगल में आम के पेड़ पर युवक का शव लटका मिला। मृतक युवक की पहचान क्षेत्र के ग्राम शेखपुरा निवासी अमन पुत्र नरेश के रूप में हुई है। सूचना के बाद घटनास्थल पर क्षेत्राधिकारी गंगो चौब सिंह व थाना प्रभारी वीरेश पाल गिरी भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और मौजूद ग्रामीणों की भीड़ को समझाने का प्रयास करते हुए जांच में जुट चुके हैं। सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान करने वाले व्यक्तियों पर कोटपा एक्ट के तहत होगी कार्यवाही। तंबाकू सेवन की रोकथाम के लिए जिला तंबाकू नियंत्रण प्रकोष्ठ व पुलिस विभाग द्वारा चलाए गए साझा अभियान में रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड के निकट सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान करने वाले व्यक्तियों पर कोटपा एक्ट की धारा चार के अंतर्गत जुर्माना किया गया। श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया गया मकर संक्रांति पर्व। जिले में मकर संक्रांति का पर्व श्रद्धा और हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। सुबह के समय श्रद्धालुओं ने मंदिरों में पहुंचकर भगवान की पूजा अर्चना की। व विभिन्न स्थानों पर खिचड़ी का प्रसाद भी वितरण हुआ और घरों पर गुड़ व तिल के व्यंजन बनाए गए। छप्परनुमा घर जलकर राख, हजारों का नुकसान। मिर्जापुर थाना क्षेत्र में कड़ाके की सर्दी में भी आग लगने का सिलसिला लगातार जारी है। बीती रात्रि शुक्रवार को कस्बा मिर्जापुर निवासी राशिद पुत्र वहीद के छप्परनुमा घर में अचानक भयंकर आग लगने से हजारों रुपए का घरेलू सामान जलकर राख हो गया। वहीं छप्परनुमा घर में लगी भयंकर आग की लपटों को देखकर ग्रामीण मौके पर पहुंचे और आनन फानन में आग पर काबू पाने का प्रयास किया। ग्रामीणों ने पीड़ित परिवार को जिला प्रशासन से आर्थिक सहायता दिलाने की मांग की है। अब इंतजार हुआ खत्म, कल 16 जनवरी से लगेगी कोरोना वैक्सीन। जनपद सहारनपुर में कोरोना टीकाकरण के लिए संपूर्ण तैयारियां कर ली गई हैं। सहारनपुर में कल पांच स्थानों पर प्रथम चरण में कोविड 19 का टीकाकरण होगा, जिसमें चिकित्सकों और पैरामेडिकल स्टाफ को ये टीका लगाया जाएगा। वहीं कोरोना टीकाकरण को लेकर जिलाधिकारी ने जानकारी दी है, सुनिए।
कल दिनांक 16 जनवरी से जनपद सहारनपुर में जो वैक्सीनेशन का कार्यक्रम है उसकी संपूर्ण तैयारियां पूरी हैं। कल यहाँ पर पांच जगहों पर जिला चिकित्सालय, महिला चिकित्सालय, मेडिकल कॉलेज, सरसावां पीएचसी, और नकुड़, सॉरी गंगोह, इन पाँचों जग, जगहों पर सौ सौ जो व्यक्ति हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं, डॉक्टर्स हैं, इनका वैक्सीनेशन का कार्यक्रम कराया जाएगा। <clears throat> संपूर्ण वैक्सीनेशन के लिए जो भी ट्रेनिंग है, जो ब्रीफिंग है, जो सुरक्षा प्रबंध हैं, वो संपूर्ण जनपद में पूरे हैं और कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सारे, सारा जो भी कोल्ड चेन है, उसका ट्रांसपोर्टेशन है, सारी सारी चीज़ें जो है यहाँ पर पूरी तरीके से ठीक हैं। यहाँ पर जो जनपद स्तरीय जो कोल्ड चेन यहाँ पर वैक्सीन रखने की व्यवस्था है वो पूरी तरीके से ठीक है। सभी जगह सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं और बहुत ही क्लोज़ मॉनिटरिंग हम हम लोग इस पूरे कार्यक्रम की कर कर रहे हैं। इसमें जो भी हमारा कार्यक्रम है, इसमें जो है यहाँ पर <clears throat> जो भी संगठन है, सभी संगठनों का सहयोग हम लोग को पूर्ण रूप से प्राप्त है। आप लोगों के माध्यम से केवल एक बात मैं ये कहना चाहूँगा कि ये कार्यक्रम है जो देश के हित से जुड़ा हुआ है और लोगों के स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग इसको एक पॉजिटिव तरीके से इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं और आप सभी लोग इसमें अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करें। Thank you.
Delhi road स्थित bjp कार्यालय पर आज त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें जिला स्तरीय व ब्लॉक स्तरीय कार्यकर्ताओं ने हिस्सा लिया। इस बैठक में प्रदेश संगठन मंत्री सुनील बंसल और मोहित बेनीवाल द्वारा कार्यकर्ताओं को संबोधित किया गया। इसमें पंचायती चुनाव को लेकर विचार विमर्श भी किया गया।